नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gyan Darpan MS में। आज हम आपको बताने के लिए जा रहे हैं लोक कथा सम्राट स्वामी आधार बाबा। उन्होंने बताया कि तीन लोग हमेशा ही तुम्हारे साथ में दगाबाजी करते हैं। वो तीन लोग कौन से हैं, आज हम इस कहानी के माध्यम से आपको बताने के लिए जा रहे हैं। और बिल्कुल ही सत्य घटना, सत्य बात है। इन तीन लोगों से हमेशा दूरी बना करके रखें, नहीं तो तुम कभी भी किसी भी मोड़ पर धोखा खा सकते हो। आइए समय न बर्बाद करते हुए डायरेक्ट टॉपिक पे बात करते हैं। वो तीन लोग कौन से हैं जो तुम्हारे साथ में दगाबाजी कर सकते हैं। मित्रों, बहुत पुरानी बात है। किसी गांव में एक बहुत गरीब ब्राह्मण रहा करता था। वो इतना गरीब था कि परिवार के लिए दो समय का भोजन भी नहीं जुटा पाता था। एक दिन वह धन कमाने की इच्छा लेकर परदेश के लिए निकल गया। जरूरतों की कुछ चीजें उसने अपने साथ में रख ली। चलते चलते जब वह एक जंगल में पहुंच गया तो उस जंगल के रास्ते में क्या देखा कि एक कुआं है। कुएं को देखकर उसे प्यास भी लगने लगी। जैसे ही वह कुएं के पास में पानी पीने के लिए गया, जैसे ही उसने कुएं में झांक करके देखा तो क्या देखा कि उस कुएं में एक बंदर, एक शेर और एक सर्प और एक आदमी पड़ा हुआ था। जैसे ही ऊपर से एक मनुष्य को उस कुएं में झांकता हुआ देखकर शेर बोला, अरे भाई तुम कौन हो? बड़े ही अच्छे समय पर आए हो, कृपया करके मुझे इस कुएं से बाहर खींच लो। कई दिनों से मैं इस कुएं में पड़ा हूं, मुझे इस कुएं से बाहर निकालकर मुझ पर एक एहसान कर दो। मित्रों, शेर की प्रार्थना सुनकर ब्राह्मण कहने लगा कि हे शेर, क्या तुम मुझे मूर्ख समझ रहे हो? अगर मैंने तुम्हें इस कुएं से बाहर निकाला तो तुम एक हिंसक पशु हो, तो तुम मुझे मारकर खा नहीं जाओगे? क्योंकि स्वभाव से भी तुम मेरे शत्रु हो, इसलिए मैं तुम्हारे ऊपर विश्वास नहीं कर सकता। उसी समय शेर कहने लगा कि अरे भले आदमी, मैं वैसे भी मुसीबत का मारा हुआ हूं, मैं भला तुम्हें क्यों नुकसान पहुंचाऊंगा? तुम मुझसे अकारण ही डर रहे हो, मैं तुम्हें भला क्यों नुकसान पहुंचाऊंगा? शेर के बार बार प्रार्थना करने पर उस गरीब ब्राह्मण को उस शेर के ऊपर दया आ गई। वह ब्राह्मण सोचने लगा कि आखिर परोपकार ही पुण्य का कार्य होता है। शेर कहने लगा कि हे भाई, मैं इस बात का वादा करता हूं कि मैं तुम्हें किसी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा और सदा ही मैं तुम्हारा एहसान बंद रहूंगा। सोच विचार कर ब्राह्मण ने कुएं में रस्सी डालकर उस शेर को कुएं से बाहर निकाल लिया। कुएं से बाहर निकलने के बाद उस शेर ने ब्राह्मण को धन्यवाद दिया और वह शेर कहने लगा कि हे ब्राह्मण, मैं तुम्हारा ये उपकार कभी नहीं भूलूंगा। और मैं एक बात और बता दूं, मैं इस पहाड़ के उस पार रहता हूं, तुम्हारे ऊपर कभी भी मुसीबत आ जाए तो तुम मेरे पास में चले आना और जितनी भी हो सकेगी मैं तुम्हारी मदद अवश्य करूंगा। उसके बाद में कुएं के अंदर से एक बंदर की आवाज आती है।
बंदर कहता है कि ओ भले आदमी, मुझे भी इस कुएं से बाहर खींच लो, मैं भी तुम्हारा सदा ही ऋणी रहूंगा। मित्रों, ब्राह्मण ने रस्सी डालकर बंदर को भी कुएं से बाहर निकाल लिया। बंदर ने भी उसे बहुत ही धन्यवाद दिया और बंदर कहने लगा कि मैं भी इस पहाड़ी के पीछे एक बगीचे में रहता हूं, कभी भी तुम्हें मेरी जरूरत पड़े तो तुम मेरे पास में चले आना, मैं आपकी पूरी मदद करूंगा। इतना कहकर बंदर भी वहीं खड़ा हो गया। उसके उपरांत कुएं के अंदर से अब सर्प ने आवाज लगाई, ओ ब्राह्मण देवता, जिस तरीका से तुमने इस कुएं से शेर और बंदर को बाहर निकाला है, मुझे भी निकालकर मुझ पर एक उपकार कर दो। तब ब्राह्मण बोला, ना बाबा ना, तुम तो एक सर्प हो, तुम तो बहुत ही विषैले जीव हो, कहीं तुमने मुझे काट लिया तो? सर्प बोला, अरे भाई कैसी बातें करते हो, क्या कोई अपने मददगार को नुकसान पहुंचाता है? ब्राह्मण बोला, हे सर्प, मैं तुम्हारे ऊपर यकीन नहीं कर सकता। सर्प ने बहुत विनती की, कहा कि देखो तुम मुझे बाहर निकाल लो, मैं आपको कदापि नहीं काटूंगा। ब्राह्मण ने दयावश उस सर्प को भी कुएं में रस्सी डाल करके बाहर निकाल लिया और सर्प ने भी ब्राह्मण का बहुत ही धन्यवाद दिया। सर्प कहने लगा कि हे भाई, तुम्हें कभी भी जीवन में किसी मुसीबत का सामना करना पड़े तुम मुझे याद कर लेना, मैं उसी क्षण तुम्हारे पास आकर तुम्हारी सहायता करूंगा। ब्राह्मण ने कहा कि ठीक है, अगर ऐसा समय आएगा तो मैं तुम्हें जरूर ही याद करूंगा। तभी कुएं के अंदर से एक आदमी की आवाज आती है। वो आदमी कहता है कि अरे भाई, मुझे भी इस कुएं से बाहर निकाल लो, मैं तुम्हारा हमेशा ही रेडी रहूंगा। ब्राह्मण उस आदमी को कुएं से बाहर निकालने के लिए जैसे ही रस्सी डालता है, उसी समय सर्प और शेर एक साथ कहने लगे कि हे ब्राह्मण देव, तुम इस आदमी की सहायता मत करो, ये तुम्हारी बिरादरी का जरूर है, लेकिन ये बहुत ही बुरा आदमी है, धोखेबाज है, चालबाज है। बंदर ने भी शेर और सर्प की बात का समर्थन किया। देखो भाई, अगर तुम इस आदमी की मदद करोगे तो तुम बहुत ही बड़ी मुसीबत में फंस जाओगे। ये आदमी बड़ा ही कृतघ्न है, जो इसकी मदद करेगा ये उसी की जड़ काटता है। इतना कहकर के शेर, बंदर और सर्प वहां से चले गए। शेर, बंदर और सर्प के चले जाने के बाद वह कुएं में से आदमी गिड़गिड़ाने लगा और कहने लगा कि अरे भाई, तुमने इन तीनों की जान तो बचा ली, मेरे भी प्राण बचा लो, मैं तो तुम्हारी बिरादरी का हूं। तब ब्राह्मण कहने लगा कि अरे भाई, तुम्हारी निंदा तो ये जानवर भी कर रहे हैं, इससे लगता है कि तुम अच्छे आदमी नहीं हो, मैं तुम्हारी कोई भी मदद नहीं करूंगा। वो आदमी कहने लगा कि अरे भाई, तुम उन जानवरों की बातों में ना आओ और तुम मेरी मदद करो। मित्रों, वो आदमी बहुत ही रोया, चिल्लाया, गिड़गिड़ाया तो ब्राह्मण को उस पर दया आ गई। ब्राह्मण ने सोचा चलो इसे बाहर निकाल लेते हैं, और ब्राह्मण ने दयावश उस आदमी को भी कुएं से बाहर निकाल लिया। उस आदमी ने ब्राह्मण को भी बहुत बहुत धन्यवाद किया और कहने लगा कि बंधु, तुमने मेरे ऊपर जो उपकार किया है उसे मैं सात जन्मों तक नहीं भूलूंगा। तो ब्राह्मण कहता है कि अरे भाई, इसमें उपकार जैसी क्या बात है, इंसान ही इंसान के काम आता है।
लेकिन तुम कौन हो? तब वह आदमी ब्राह्मण को अपना परिचय देता है कि हे भैया, मैं एक गरीब सुनार हूँ, पास ही के शहर रतन नगर में मैं रहता हूँ। कभी मेरे योग्य कोई सेवा हो तो मेरे घर जरूर पधारना। इतना कहकर वो भी चला गया। उस आदमी के चले जाने के बाद ब्राह्मण ने अपने झोले से लोटा निकाला और कुएं में डाल करके पानी निकाल करके उस पानी को पिया और उसके बाद अपनी राह पर चल पड़ा। फिर काफी देर तक चलने के बाद एक नगर में पहुंचा। वह ब्राह्मण उस शहर में पहुंच तो गया, लेकिन उसे अब नौकरी की तलाश थी। वो घर से बड़ा ही गरीब था। ब्राह्मण एक सेठ की दुकान पर पहुंचा और सेठ से विनती की, क्या तुम मुझे कोई काम दे सकते हैं? मैं पूरी मेहनत और ईमानदारी के साथ में आपका काम करने के लिए तैयार हूं। तब सेठ कहता है कि हे भाई, मुझे माफ करना, मेरे पास कोई खाली जगह नहीं है, कोई दूसरा दरवाजा देख लो। ब्राह्मण निराश होकर के वहां से लौट गया। लेकिन नौकरी की खातिर ब्राह्मण ने बहुत दौड़ धूप की, लेकिन उस ब्राह्मण की तकदीर ने उसका साथ नहीं दिया। तो अब ब्राह्मण सोचने लगा कि अब मैं अपने बच्चों के सामने, बीबी के सामने क्या मुंह लेकर के जाऊंगा। मुझ जैसे बदनसीब को अब आत्महत्या करना ही ठीक है। इस तरह हताश होकर के ब्राह्मण आत्महत्या करने की सोचने लगा। तभी उसी आदमी को बंदर, शेर और उस सुनार एवं उस सर्प के वचनों की याद आई। क्यों ना एक बार इन चारों को आजमा करके देख लिया जाए, शायद वे मेरी कुछ मदद कर सकें। मित्रों, वह ब्राह्मण आत्महत्या का विचार त्याग कर सबसे पहले वह उस बंदर के पास पहुंचा। बंदर ने दिल खोल करके उस गरीब ब्राह्मण का स्वागत किया और खूब वृक्षों से तोड़ करके बड़े ही मीठे मीठे फल खिलाए। बंदर ने कहा कि कभी भी तुम मेरे घर चले आना, यहाँ हमेशा आपका स्वागत होगा। ब्राह्मण ने बंदर से कहा कि हे बंदर भाई, कि मैं बन के राजा शेर से मिलना चाहता हूँ, क्या तुम मुझे उसका पता बता सकते हो? तब बंदर कहता है कि हाँ हाँ, क्यों नहीं, तुम पहाड़ी के नीचे चले जाओ, पहाड़ी के उस पार सबसे पहले तुम्हें वन राज की ही गुफा मिलेगी। इतना सुनकर के ब्राह्मण तो वहां से चला गया उस शेर के पास में और धीरे धीरे उस शेर की गुफा के पास में पहुंचा। जब ब्राह्मण शेर के पास में पहुंचा तो शेर खुशी से उस ब्राह्मण का स्वागत करने के लिए शेर आगे आया और वह शेर कहने लगा कि तुम्हें देख करके मुझे बहुत ही खुशी हुई मित्र, बोलो मैं तुम्हारी क्या सेवा करूं? तब ब्राह्मण कहता है कि हे भाई, मैं बहुत गरीब हूँ, अगर मुझे कहीं से कुछ धन मिल जाए तो मैं अपने घर लौट जाऊं, वरना मेरे लिए आत्महत्या करने के सिवाय और कोई रास्ता नहीं है। शेर कहने लगा कि इतने निराश न हो मित्र, तुम यहीं ठहरो, मैं अभी आता हूं। इतना कहकर के शेर अपनी गुफा में चला गया। जब वह गुफा से बाहर निकला तो उसके मुंह में एक सोने का रतन जड़ा हुआ एक हार था। वह शेर उस हार को ब्राह्मण को देते हुए कहने लगा कि लो मित्र, इस हार को बेच करके तुम्हें अच्छे पैसे मिल जाएंगे, तुम्हारी सारी गरीबी दूर हो जाएगी। शेर से वह हार लेकर के उस ब्राह्मण ने शेर का बहुत ही धन्यवाद किया और वह ब्राह्मण कहने लगा कि सचमुच में तुमने वचन निभाया। इतना कहकर के ब्राह्मण ने हार को उठाया और शेर से विदा ली और वह रतन नगर को लौट आया। वापस लौटते हुए ब्राह्मण का मन खुशी से नहीं समा रहा था। आखिरकार उसकी यात्रा सफल हो गई थी।
इस हार को अच्छे दामों में बेच करके मैं अपने घर लौट जाऊंगा। मुझे वापस घर आया हुआ देख करके मेरी बीवी और मेरे बच्चे खुशी से झूम उठेंगे। हार की बिक्री से खूब धन मिलेगा। अब हम सुख से दिन बिताएंगे। ब्राह्मण सोचता हुआ चला जा रहा था। फिर सोचने लगा कि मैं इस हार को बेचूं तो कहां बेचूं। अचानक उसे उस सुनार की याद आई जिसे उसने कुएं से निकाला था। सोचने लगा कि मैंने उसकी जान बचाई थी, वो इस मामले में मेरी सहायता जरूर करेगा। मित्रों, ब्राह्मण ने सुनार की मदद लेने का निश्चय किया और वह ब्राह्मण रतन नगर पहुंच गया और रतन नगर में पहुंच कर के सीधा सुनार के घर पहुंचा। सुनार ने जैसे ही देखा तो सुनार का दिल बाग बाग हो गया। कहने लगा कि आओ मित्र, कैसे आना हुआ? तो ब्राह्मण कहने लगा कि हे सुनार भाई, मैं तुम्हारे पास में एक जरूरी काम से आया हूं। तो सुनार कहने लगा कि हाँ मित्र कहिए, मैं तुम्हारे किस काम आ सकता हूं? तो ब्राह्मण बोला कि हे भाई, मेरे पास में एक हार है, मैं चाहता हूं कि तुम उस हार को अच्छे दामों में बिकवा दो। इतना कहकर के उस ब्राह्मण ने अपनी जेब से उस हार को निकालकर उस सुनार के हाथों में थमा दिया। हार को देखकर के वह सुनार सोचने लगा कि यह हार इस ब्राह्मण के पास में कहां से आया, और वह सुनार सोचने लगा कि यह हार तो राजकुमार का है, जो राजकुमार इस हार को पहनकर के शिकार पे जाने के बाद आज तक वापस नहीं लौटे, और यह हार मैंने ही राजकुमार को बनाकर दिया था। सुनार सोचने लगा कि राजा ने भी इस बात की घोषणा कर रखी है कि जो कोई मेरे पुत्र का पता बताएगा तो मैं उसे बहुत सारा इनाम दूंगा। सुनार के मन में राजा द्वारा घोषित इनाम का लोभ जाग उठा। अगले ही पल वह अपनत्व जगाता हुआ बोला, हे मित्र, मैं तुम्हारी सहायता अवश्य करूंगा, लेकिन मैं इस बारे में किसी अच्छे जौहरी से सलाह लेना उचित समझता हूं ताकि आपको अच्छे पैसे मिल सकें। इतना कहकर सुनार ने उस हार को लेकर के अपनी जेब में रख लिया। फिर बाहर जाने के लिए तैयार होने लगा और ब्राह्मण से कहा कि तुम कुछ देर तक यहीं ठहरकर आराम करो और मैं तब तक जौहरी से मिलकर के आता हूं। ब्राह्मण कहने लगा कि ठीक है मित्र, मैं यहीं बैठता हूं। फिर सुनार अपनी पत्नी को बुला करके बोला कि तुम इस ब्राह्मण की तब तक मेहमान नवाजी करो, इन्हें भोजन बना करके खिलाओ, जरा मैं बाहर होकर के आता हूं। इतना कहकर के सुनार घर से चला गया और सीधा राज दरबार में पहुंचा। राजा को प्रणाम करते हुए बोला कि हे महाराज, कि मैं आपसे एक विशेष काम से मिलने आया हूं। तब सुनार राजा को हार सौंपते हुए बोला, महाराज, ये वही हार है जिसके लिए मैंने स्वयं बनाया था राजकुमार के लिए। एक आदमी इस हार को बेचने के लिए मेरे पास में आया है। महाराज, मैं उस आदमी को अपने घर पर बैठा करके आया हूं। हार को देख करके राजा पहचान गया कि जरूर वही मेरे राजकुमार का हत्यारा होगा। राजा क्रोध में आग बबूला हो गया और कहने लगा, कौन है वह शैतान जिसने मेरे बेटे की हत्या की है? तब सुनार कहता है कि हे राजन, वह एक गरीब ब्राह्मण है, वो अभी मेरे घर पर ही बैठा है। राजा ने गुस्से से पागल होते हुए सेनापति को आदेश दिया कि इस सुनार के घर जाकर उस आदमी को तुरंत पकड़ करके लाओ।
मित्रों, तुरंत ही सेनापति ने कुछ सैनिक ले जाकर सुनार के घर से उस ब्राह्मण को पकड़ लिया और राजा के दरबार में पेश कर दिया। राजा ने आदेश दिया कि ये दरिंदा हमारे राजकुमार का कातिल है, इसे तुरंत ही कारावास में डाल दिया जाए। राजा के सिपाहियों ने उस ब्राह्मण को ले जाकर कारावास में डाल दिया। जब ब्राह्मण को पकड़ करके सैनिक ले जाने लगे, तब वह ब्राह्मण कातिर सुर में कहने लगा, आखिर मुझे राजकुमार का कातिल क्यों ठहराया जा रहा है? मैं तो निर्दोष हूं। तब सिपाही लोग बोले, अगर तुमने राजकुमार की हत्या नहीं की है तो राजकुमार का हार तुम्हारे पास कैसे आया? जिस हार को तुम जिस सुनार को बेचना चाहते हो, उसी सुनार ने यही हार राजकुमार को बना करके दिया था। इस समय तुम पकड़ में आ गए हो, अब तुम नहीं बच सकते। कुछ दिन बाद राजा तुम्हें फांसी की सजा देंगे। इतना कहकर के सैनिक तो वहां से चले गए। अब हुआ क्या मित्रों, सैनिकों के चले जाने के बाद में ब्राह्मण सोचने लगा कि सुनार ने तो मुझे बहुत बड़ी मुसीबत में फंसा दिया है, अब मैं क्या करूं? इस नगर में तो मेरा कोई मददगार भी नहीं है। हे प्रभु, मेरी रक्षा करना। अगर मुझे फांसी हो गई तो मेरी बीवी और बच्चों का क्या होगा? मित्रों, तभी अचानक उस ब्राह्मण को सर्प की बात याद आ गई। अगले ही पल उस ब्राह्मण ने उस सर्प को याद किया। सर्प भी उसके सामने प्रकट हो गया और कहने लगा कि अरे मित्र, तुमने मुझे कैसे याद किया? ब्राह्मण कहने लगा कि मैं बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गया हूं। राजा ने मुझे जबरदस्ती इस जेल में ठूस दिया है और मुझे एक ऐसे अपराध की सजा सुना दी है जो मैंने नहीं किया है। तब सर्प कहता है कि ऐसा क्यों? तब ब्राह्मण ने शेर से हार प्राप्त करने से लेकर गिरफ्तार होने तक का सारा सारा किस्सा उस सर्प को सुनाया और वह ब्राह्मण करुण सुर में कहने लगा कि हे मित्र, अब तुम मुझे बचा लो। तुमने मुझसे कहा था कि मुसीबत के समय तुम मेरे काम आओगे, अब तो मेरी जान पर बन आई है, मेरे लिए इससे बड़ी मुसीबत और क्या हो गई। तब सर्प कहता है कि हे मित्र, मैंने तो तुमसे पहले ही कहा था कि उस कृतघ्न आदमी की सहायता तुम कभी मत करो कि वो तुम्हारे लिए मुसीबत बन सकता है। कहते हैं कि जो धन का अत्यंत लालची हो, पूर्व का बैरी हो, अनेक स्त्री पुरुषों में मन लगाने वाला हो, चाहे स्त्री हो या पुरुष हो, इनसे चाहे कितनी ही गहरी यारी हो, ये तीन लोग हमेशा ही धोखा देते हैं। इन पर कभी भी आंखें मूंद करके विश्वास नहीं करना चाहिए। सर्प कहने लगा कि ठीक है भाई, यदि तुमने मुझे याद किया है तो मैं तुम्हारी सहायता अवश्य करूंगा। मुझे एक उपाय सूझा है। मैं चुपके से महारानी के कमरे में जाकर के मैं उन्हें डस लेता हूं। मेरे जहर से महारानी बेहोश हो जाएंगी, फिर चाहे कोई कितना ही प्रयत्न कर ले, बेहोश में नहीं आ सकती। मेरे जहर का असर तब तक रहेगा जब तक तुम अपने हाथ से महारानी के मस्तिष्क को नहीं छुओगे। तुम जैसे ही महारानी का माथा छुओगे वो होश में आ जाएगी और राजा खुश होकर के तुम्हें छोड़ देगा। राजा अपनी रानी से बहुत प्यार करता है, वो उसे जिंदा रखने के लिए कुछ भी कर सकता है। मित्रों, फिर वह सांप जेल की कोठरी से निकलकर रानी के कक्ष में पहुंच गया और अगले ही पल उस सर्प ने रानी को डस लिया। रानी तुरंत ही उठ बैठी और चिल्ला पड़ी। सर्प खिड़की के रास्ते से उन्हें डस करके चला गया। महारानी इधर महारानी चीखती हुई कक्ष में बेहोश होकर के गिर पड़ी। राजा के सारे नौकर चाकर, सेवक सेवकाएं महारानी को गिरता हुआ देखकर भाग खड़े हुए और रानी ने बता दिया कि मुझे सर्प ने डस लिया है। मित्रों, तुरंत ही राजा को सूचित किया गया कि रानी को एक जहरीले सर्प ने डस लिया है और महारानी बेहोश हो गई है, जल्द से जल्द उनके उपचार की व्यवस्था कीजिए। राजा ने तुरंत ही एक सेवक को बुला करके राजवैद्य को बुला लाने की आज्ञा दी। राजवैद्य को बुलाया गया और राजवैद्य से राजा ने कहा कि हे वैद्यराज, तुम मेरी रानी को बचा लीजिए, इसे किसी सर्प ने डस लिया है। यदि मेरी रानी को कुछ हुआ तो मैं जीवित नहीं रहूंगा। मित्रों, इतने शब्द सुनने के बाद वैद्यराज ने रानी का निरीक्षण किया। उसके बाद में वैद्यराज ने कई तरीका की औषधियां रानी को दी, लेकिन रानी की बेहोशी नहीं टूटी। तब निराश होकर के वैद्यराज ने जवाब दिया कि हे राजन, अब रानी का उपचार मेरे से संभव नहीं हो सकता। वैद्यराज कहने लगे कि महाराज, जिस सर्प ने इन्हें डसा है वो बहुत ही जहरीला है, मेरी कोई भी औषधि काम नहीं कर रही है। तब वैद्यराज ने राजा को दिलासा देते हुए कहा कि महाराज, निराश मत होइए, अभी वक्त है, किसी अन्य वैद्य और हकीम को बुला लीजिए, शायद उनके पास ऐसी कोई दवा हो जिससे रानी ठीक हो जाए। मित्रों, अगले ही पल राजा ने मंत्री को आदेश दिया, हे महामंत्री, फौरन ये ऐलान करवा दो, जो भी महारानी का उपचार कर उन्हें ठीक करेगा, हम उसे मुंह मांगा इनाम देंगे। राजा ने तुरंत ही पूरे राज्य में घोषणा करवा दी। राजा के आदेश का ऐलान होते ही कई वैद्य हकीम आए। महारानी को तरह तरह की औषधियां दी गईं, लेकिन कोई भी लाभ नहीं हुआ। महारानी की बेहोशी वैसी की वैसी ही बनी रही। सब वैद्य हकीम तरह तरह की औषधियां देकर के हार चुके थे। अब तो भगवान ही महारानी को बचा सकता है। वैद्य हकीमों का निराशापूर्ण उत्तर सुनकर राजा का दिल भी टूट गया। वे मन ही मन में घुलने लगे, हे भगवान, महारानी के ऊपर ये कैसी आफत आ गई। मित्रों, उधर जेल की कोठरी में कैद ब्राह्मण ने राजा का ऐलान सुना। उसी समय ब्राह्मण ने उस पहरेदार से कहा कि हे भाई, मुझे तुम राजा के पास ले चलो कि मैं महारानी को ठीक कर सकता हूं। तब पहरेदार कहता है कि अरे ब्राह्मण, जब अच्छे अच्छे वैद्य हकीम भी उन्हें ठीक नहीं कर पाए तो तुम्हें एक हत्यारे होकर तुम उन्हें भला क्या ठीक करोगे। ब्राह्मण ने फिर विनती की कि हे भाई, एक बार तो मुझे राजा के पास ले तो चलो, मैं सच कहता हूं कि महारानी को बिल्कुल सही कर दूंगा। पहरेदार ने यह खबर राजा को दी। राजा ने तुरंत ही ब्राह्मण को अपने पास बुलवाया। राजा ने कहा कि हे ब्राह्मण, अतिशीघ्र तुम मेरी रानी को जीवित कर दो। अगर तुम मेरी रानी को जीवित नहीं कर सके तो मैं तुम्हारा सर अवश्य ही कटवा लूंगा। ब्राह्मण ने कहा कि हाँ, मुझे मंजूर है महाराज। मित्रों, ब्राह्मण के विश्वास दिलाने पर राजा ने राजा ने ब्राह्मण को रानी के महल में जाने का आदेश दे दिया। ब्राह्मण ने आस्था से अपना हाथ महारानी के माथे पर रख दिया। अगले ही पल महारानी बिस्तर से उठ बैठी। उनके बदन का नीलापन गायब हो गया। चेहरा पहले की तरह ही दमकने लगा। वो चकित स्वर में कहने लगी कि महाराज। तब राजा ने कहा कि महारानी, तुम इस ब्राह्मण की कृपा से जीवित ही हो।
तब महाराज ने महारानी के जीवित होने की खुशी में उस ब्राह्मण को क्षमा कर दिया और उस ब्राह्मण से उसकी असलियत पूछी। तब ब्राह्मण ने सारी बात स्पष्ट रूप से बता दी। तब राजा ने ब्राह्मण को खूब पुरस्कार देकर के अपने घर से विदा किया। उसके बाद में उस सुनार को बुलवा करके उसे जेल में डलवा दिया। इसीलिए कहते हैं कि जो धन का अत्यंत लालची हो, पूर्व का बैरी हो, अनेक स्त्री पुरुषों में आसक्ति रखता हो, इन लोगों पर कभी भी विश्वास ना करें। ये तीनों लोग कभी भी जीवन में विश्वासघाती हो सकते हैं, यानी कभी भी धोखा दे सकते हैं। मित्रों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को यह कहानी अवश्य ही अच्छी लगी होगी। कहने का तात्पर्य मेरा यह है दोस्तों कि मनुष्य को सोच विचार करने के बाद में मनुष्य पर विश्वास करना चाहिए, क्योंकि सबसे बड़ा दगाबाज, सबसे बड़ा विश्वासघाती कोई हो सकता है तो उसी का सगा संबंधी, उसी का कोई सगा मित्र रिश्तेदार हो सकता है। इसलिए लोगों पर भरोसा करना एक खतरे से खाली नहीं है। इसलिए सोच विचार करने के बाद लोगों पर भरोसा करना चाहिए। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।